नमस्कार, मैं हूँ केशव तिवारी और अलग अंदाज में ही रहती हैं खबरें हमारी। अपराधी कितना भी भाग ले, एक न एक दिन उसे सलाखों के पीछे जाना ही पड़ता है। सतना जिले के अंदर नागौद तहसील के रहिकवारा गाँव में जिस तरीके से भ्रष्टाचार हुआ, उसे सुनकर न सिर्फ जिले के लोग भौचक्का थे, बल्कि प्रदेश के साथ साथ देश के लोग भी आश्चर्यचकित थे। इस भ्रष्टाचार की गूंज न सिर्फ जिले तक सीमित रही, बल्कि इसकी गूंज राष्ट्रीय स्तर के मीडिया संस्थानों के माध्यम से भी सुनाई पड़ी। रहिकवारा गाँव में सरपंच बलवेंद्र सिंह, सचिव बृजकिशोर कुशवाहा और जनपद कार्यालय में कार्यरत राजेश्वर कुजूर ने प्रधानमंत्री आवास ही खा डाले थे। कितना बड़ा पेट था इनका। जब इस पूरे मामले में हंगामा हुआ तो जाँच बिठाई गई। जाँच में तीन लोग दोषी पाए गए, जिसमें बलवेंद्र सिंह की गिरफ्तारी हुई और उनकी जमानत भी हो गई है। क्यों? कि उनका राजनीतिक प्रभाव था, आर्थिक संपन्न थे, इस चक्कर में उनकी जमानत हो गई। बृज किशोर कुशवाहा अभी भी जेल में है तथा तीसरे आरोपी राजेश्वर कुजूर घटनाक्रम के दिन से फरार चल रहे थे। लेकिन फरार भी रहते तो कब तक, एक न एक दिन पुलिस का हाथ उनकी कॉलर तक पहुँचना ही था। किसी ने कहा था कि बकरे की अम्मा कब तक खैर में। राजेश्वर कुजूर भी पुलिस के गिरफ्त में आ ही गए। कहने का अभिप्राय साफ है कि रहिकवारा पंचायत में हुए भ्रष्टाचार के तीसरे आरोपी राजेश्वर कुजूर भी पकड़े जा चुके हैं। लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी एक सवाल महत्वपूर्ण है कि जिला प्रशासन ने जाँच बैठाई, प्रथम दृष्टया जाँच में तीन आरोपी पाई गए, पाए गए, लेकिन इसके बाद भी यह कहा गया था कि जाँच चल रही है। उस जाँच का क्या हुआ? हुई भी या नहीं हुई? ठंडे बस्ते में डालकर दबा दी गई। यदि हुई तो क्या कुछ सामने आया? आखिरकार आज तक किसी को बताया भी नहीं गया। हल्ला हुआ तो आनन फानन में तीन लोगों के ऊपर मुकदमा दर्ज कर जेल भेजने की कार्यवाही कर दी गई। इतने बड़े भ्रष्टाचार में सिर्फ तीन लोग ही भ्रष्टाचार नहीं कर सकते। इस पूरे मामले में और भी कई ऐसे लोग शामिल हैं जिनका जाँच में खुलासा हो सकता है। लोगों का कहना है कि यदि प्रधानमंत्री आवास योजना के मकानों का सत्यापन होता तो इस तरीके का भ्रष्टाचार संभव ही नहीं था। लेकिन इस भ्रष्टाचार में सत्यापन करने वाला इंजीनियर तथा एसडीओ बीएल गुप्ता को बचाने की कोशिश क्यों की गई? यह सवाल आम आदमी के दिमाग में कौंध रहा है। आखिरकार वे कौन लोग हैं जो एसडीओ बीएल गुप्ता और इंजीनियर को बचाने का प्रयास कर रहे हैं? आखिरकार ये जांच में दोषी क्यों नहीं पाए गए? जब इनने मकानों का सत्यापन किया तो इन्हें क्यों बचाया गया? अगर यह भ्रष्ट है तो इन्हें बचाया क्यों जा रहा है? अगर इन्होंने अपना काम ईमानदारी से किया होता तो रहिकवारा में इतना बड़ा भ्रष्टाचार लोगों के सामने नहीं आता। हिंदुस्तान के अंदर सतना जिला कलंकित होने से बच जाता। हिंदुस्तान में सतना जिले की नाक नहीं कटती। अगर आपको हमारी खबरें अच्छी लगती है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में आके कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि Vishal Khabar आपकी आवाज़ बनता है, Vishal Khabar वो सारी बातों को उठाता है जिन बातों को लोग दबाने का प्रयास करते हैं, तो आप सब्सक्राइब करिए Vishal Khabar और अपने इष्ट मित्रों से भी कराइए, जिससे आपकी आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। नमस्कार।